आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES में। हाँ जी, आपने थंबनेल बिल्कुल सही पढ़ा, G S T R three B बदलने वाली है, new G S T R three B आने वाली है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, आप अप्रैल दो हज़ार बाईस की अगर हमारी मैगजीन देखेंगे तो उसमें हमने इसे कवर किया है। क्या है? New changes in G S T R three B table three point one A, एक नई टेबल उसके अंदर इंसर्ट होने वाली है। पेज नंबर उन्नीस पर मैं आपको ये पढ़ाकर बताता हूँ क्या G S T R three B में क्या चेंजेज आने वाला है। अगर आपने अभी तक हमारी मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो आप हमारी मैगजीन को सब्सक्राइब करा लें। ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से हमारी मैगजीन के रेट बढ़ने वाले हैं। अगर आपने अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो इन नंबर पर व्हाट्सअप करके, फ़ोन करके आप मैगजीन सब्सक्राइब करा लें। अगर आपको सैंपल कॉपी चाहिए तो आप सैंपल कॉपी भी यहाँ सर मांग सकते हैं। चलिए जी आगे बात करते हैं कि क्या चेंजेज हुआ है G S T R three B के अंदर। चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ हमारे पेज नंबर उन्नीस पे। सर अप्रैल की मैगजीन फाइनल कर दी आपने? हाँ जी, हमारी अप्रैल की मैगजीन फाइनल हो गई है और बहुत अच्छा कंटेंट इस बार इस मैगजीन में दे रहे हैं हम, ठीक है ना। तो ये आपको first week of the April में मिल जाएगी। तो क्या है नई थ्री बी, इसके बारे में बताता हूँ। अगर आपको पता हो, अगर आपने हमारी जनवरी की मैगजीन पढ़ी होगी तो जनवरी की मैगजीन में हमने आपको ये बताया था कि भाई जो ई कॉमर्स के अंदर चेंजेज हुआ है, क्या चेंजेज हुआ है। अगर आप खाना मंगाते हैं जोमेटो से या कहीं से भी अगर आप खाना मंगाते हैं और वो ई कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू अपने फूड की डिलीवरी करते हैं। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल से बताता हूँ कि एग्जाम्पल क्या है, इस बात को यहाँ पर समझना। यहाँ पर है हीरा स्वीट्स और यहाँ पर मैं बैठा हुआ हूँ अपने ऑफिस में। अब मैंने क्या करा, मैंने अपने मोबाइल में ऐप डाल रखा है जोमेटो का। अब जब मैंने जोमेटो का ऐप डाल रखा है तो मैं हीरा स्वीट्स से एक तो डायरेक्ट मंगा सकता हूँ खाना, कि भाई हीरा स्वीट्स को फ़ोन करूँ, हीरा स्वीट्स से डायरेक्ट खाना मंगा लूँ। लेकिन मैं हीरा स्वीट्स से नहीं मंगाता खाना। मैंने क्या कर रखा है, जोमेटो का ऐप डाल रखा है और जोमेटो के ऐप के थ्रू कहता हूँ कि भाई मुझे हीरा स्वीट्स से खाना ला दो या जैन ढाबे से खाना ला दो। मैं ये सारा खाना किसके थ्रू मंगा रहा हूँ, जोमेटो के थ्रू। तो यहाँ पर तीन लोग हो गए। यहाँ पर तीन लोग कौन हो गए, एक तो मैं हो गया कपिल जैन सर्विस रिसीवर, ठीक है ना। एक यहाँ पर दो सर्विस प्रोवाइडर हो गए। एक सर्विस प्रोवाइडर तो कौन हो गया, जैन ढाबा या हीरा स्वीट्स। एक हो गया बीच में जोमेटो, जिसे हम बोलते हैं ई कॉमर्स ऑपरेटर। पहले होता क्या था, कपिल जैन अगर खाना मंगाता था हीरा स्वीट्स से, जोमेटो के थ्रू मंगाता था, तो इस पर जो टैक्स था वो हीरा स्वीट्स देता था या जैन ढाबा देता था। लेकिन गवर्नमेंट ने एक जनवरी दो हज़ार बाईस से क्या कर दिया, उन्होंने कहा अब ये लोग टैक्स नहीं देंगे।
अगर आपने खाना जोमैटो से मंगाया है तो इस ट्रांजैक्शन पे टैक्स कौन देगा? जोमैटो टैक्स देगा। अब जब इन्होंने जोमैटो के ऊपर टैक्स लगा दिया, अगर मैं डायरेक्ट खाना हीरा स्वीट से मंगा रहा हूं तो हीरा स्वीट टैक्स देगा, लेकिन अगर मैंने बीच में जोमैटो को इंक्लूड कर दिया तो उस ट्रांजैक्शन पे जोमैटो टैक्स देगा। अब ये वाली जो ट्रांजैक्शन थी ये सेक्शन नाइन फाइव में लिखी हुई है। अब ये जो सेक्शन नाइन फाइव है, हम अपने जो हमारा पेन ड्राइव गूगल ड्राइव का कोर्स है अस्सी सौ घंटे का, उसमें हम डिटेल से बताते हैं। ये खाली यहाँ पर जोमैटो की सर्विस नहीं है, यहाँ पर ओला उबर की भी सर्विस है, ठीक है ना। यहाँ पर अगर आप करो होटल की भी सर्विस है, ये सारी सर्विसेज इसके अंदर आती है जो सेक्शन नाइन फाइव में। तो पहले होता क्या था, थ्री बी के अंदर इस ट्रांजैक्शन को रिपोर्ट करने के लिए कोई अलग से कॉलम नहीं थे। ये वाली सारी ट्रांजैक्शन अगर मैं बात करूं ये कैसे रिपोर्ट होती थी, ये जो हमारा थ्री पॉइंट वन ए होता था उसी में रिपोर्ट होती थी, ठीक है ना। लेकिन अब क्या कर दिया इन्होंने, G S T R three B में ये बोल दिया है कि भाई अब आपको इन ट्रांजैक्शन को अलग रिपोर्ट करना है, आपको थ्री पॉइंट वन ए में रिपोर्ट नहीं करना है। तो इन्होंने क्या कहा, इस बात को समझिएगा। ये वाली बात सत्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस को हुई थी, ठीक है ना, जो हमारी जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी। ये वाला जो सेक्शन नाइन फाइव लगता है ये मोटर कैब पर लगता है, अकोमोडेशन पर लगता है, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के थ्रू जब हम सर्विस रिसीव करते हैं या सर्विस देते हैं। अब ई कॉमर्स ऑपरेटर पे एक जनवरी दो हज़ार बाईस से ही एप्लीकेबल था। अब इन्होंने क्या बोला, अब आपको करना कैसे है इस ट्रांजैक्शन को रिपोर्ट। इन्होंने थ्री बी के अंदर एक नई टेबल बनाई थ्री पॉइंट वन ए। अब ये जो टेबल है ये क्या कहती है, इसे पढ़ना कि detail of supply notified under section nine five. Nine five की जो भी डिटेल्स है, चाहे वो ओला उबर वाली है, चाहे वो जोमैटो वाली है, या जो भी नाइन फाइव में लिखी हुई है, उसे रिपोर्ट करेंगे दो व्यक्ति। कौन दो व्यक्ति रिपोर्ट करेंगे? एक तो रिपोर्ट करेगा e commerce operator, Zomato, Ola और उबर, ठीक है। एक रिपोर्ट करेगा कौन, जो सर्विस प्रोवाइडर होगा, अगर ये रजिस्टर्ड है तो, अगर ये क्या है, रजिस्टर्ड है। आप इस बात को समझना, जोमैटो के ऊपर जीएसटी लगेगा अगर कपिल जैन ऑर्डर करता है हीरा स्वीट से, चाहे हीरा स्वीट रजिस्टर्ड है, जैन ढाबे से, चाहे जैन ढाबा रजिस्टर्ड है या नहीं, जोमैटो को जीएसटी देना पड़ेगा। पूरी डिटेल के लिए आप जनवरी की मैगजीन पढ़ लेना। लेकिन जो थ्री बी के अंदर रिपोर्टिंग होगी, जोमैटो तो रिपोर्टिंग करेगा ही करेगा, लेकिन अगर हीरा स्वीट्स या जैन ढाबा रजिस्टर्ड होगा तो ही वो रिपोर्ट करेगा। तो यहां पर दो टेबल बनाई गई है, इन दो टेबल को समझना। क्या कहता है, taxable supply on which electronic commerce operator pay tax under nine five. अगर नाइन फाइव के अंदर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर को टैक्स जो देना है वो डिटेल इसके अंदर डालेगा, टैक्सेबल वैल्यू डालेगा, I G S T, C G S T, S G S T और सेस अगर है तो ये सारी डिटेल डालेगा। तो सर क्या ये सारी डिटेल दोबारा से थ्री पॉइंट वन ए में भी डालनी पड़ेगी, स्मॉल ए वाले में? नहीं भाई, स्मॉल ए में आप ये डिटेल नहीं डालोगे।
ये वाली डिटेल आप सिर्फ और सिर्फ कैपिटल ए में डालोगे। तो इसका मतलब अब अगर जोमैटो अपनी रिटर्न फाइल कर रहा है या एसओ इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर आपका क्लाइंट है जो आपकी रिटर्न भरवाता है, तो उसकी सेल को दो भागों में बांटना। अगर उसकी वो जो सेल है, ठीक है ना, अगर उसकी सेल है और वो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के माध्यम से हो रही है, उसके खुद के माध्यम से हो रही है, वो सारी सप्लाई को यहां पर दिखाएगा three point one capital A, ठीक है ना। अगर वो और कोई भी सर्विसेज वगैरह देता है वो three point one small A में दिखाएगा, ठीक है। ये क्लियर हुआ आपको। इसके अलावा एक कॉलम दिया गया है किसके लिए, हीरा स्वीट्स के लिए। एक कॉलम दिया गया है जैन ढाबा के लिए। Taxable supplier made taxable supply made by the registered person, जो रजिस्टर्ड पर्सन है through electronic commerce operator on which electronic commerce operator is required to pay tax under nine five. अगर नाइन फाइव के अंदर इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर टैक्स देता है, मतलब मैं ऐसी सप्लाई कर रहा हूं। अब ये समझना, हीरा स्वीट्स की दो तरह की सप्लाई है। एक तो कपिल जैन ने जो डायरेक्ट मंगा लिया, तो कपिल जैन ने जो डायरेक्ट ऑर्डर करा वो दिखाएगा थ्री पॉइंट वन ए में, स्मॉल ए में। लेकिन अगर हीरा स्वीट्स के पास ऑर्डर गया कैसे, जोमैटो के थ्रू, तो वो वो वाली सप्लाई किस में दिखाएगा, यहां पर दिखाएगा टैक्सेबल वैल्यू में, लेकिन वो टैक्स नहीं देगा, यहां पर कुछ भी नहीं आएगा, यहां पर सारा ग्रे फॉर्म में आएगा जिसे आप डाल ही नहीं सकते। तो यहां पर अब आपको एक क्लियर हुआ होगा कि भाई अब थ्री बी के अंदर चेंजेस हैं। तो अगर आप ये चेंजेस सीखना चाहते हैं तो हमारा जो जीएसटी का कोर्स है आप उसे परचेज कर ले, अभी परचेज कर ले। अभी क्यों परचेज कर ले भाई, हमने इकतीस मार्च तक का डिस्काउंट दिया था और आप लोगों ने बहुत अच्छा रेस्पॉन्स दिया हमारे इस कोर्स में। अब हमारा ये डिस्काउंट खत्म होने वाला है। सर ये कब खत्म होगा? भाई ये आज भी खत्म हो सकता है, कल भी खत्म हो सकता है, परसों भी, लेकिन इकतीस तक तो ये खत्म हो ही जाएगा। तो अगर आपको हमारी ये गूगल ड्राइव पेन ड्राइव लेनी है या आपको रिन्यू करानी है, आपने पहले ले रखी है, रिन्यू करानी है, क्योंकि जैसे ही अब ये नया थ्री बी पोर्टल पर आएगा तो हम आपकी इसके लिए नई रिकॉर्डिंग बनाकर आपको मेल करेंगे, तो आप हमारा ये कोर्स ले सकते हैं। और मैगजीन तो सब्सक्राइब जरूर करा ले, क्योंकि अप्रैल की जो मैगजीन होने वाली है ये एकदम धमाकेदार मैगजीन होने वाली है। इसके अंदर हमने एक हाईकोर्ट की जजमेंट को इंक्लूड करा है, इसके अंदर जो रिटर्न्स के लिए एस ओ पी आई है हमने उसे इंक्लूड करा है, इसके अंदर बुक्स अगर आप फाइनल करते हो तो उसके अंदर क्या ऑडिट की चेकलिस्ट देखनी चाहिए ये बताया है। और एक अप्रैल से इसका रेट चेंज भी हो रहा है। जो ऑडिट होना है उसके बारे में बताया है, जो जीएसटी का ऑडिट। तो अगर आपने अभी तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं करी है तो आप हमारे नंबर पे व्हाट्सअप करके ये मैगजीन सब्सक्राइब करा सकते हैं और आप सैंपल कॉपी भी ले सकते हैं कि भाई हमें सैंपल कॉपी दिखा दो ये कैसी है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो जितने भी मोबाइल में नंबर है आपके सबको भेज दो, सबको व्हाट्सअप, क्योंकि ये वाली खबर ना सब लोगों के पास नहीं है। ये हमारे पार्टनर जीएसटी प्लेटफॉर्म वालों ने खबर निकाली, उन्होंने भी वीडियो बनाई, मैंने भी इस पर वीडियो बनाई और इस वाले कंटेंट को हमने सोचा इस बार की मैगजीन में दे।
दुनिया देगी कब? जब ये आ जाएगा। हम आपको पहले से पहले ही मेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं, इसलिए हमने जनवरी की मैगजीन के अंदर भी ये दे दी थी। तो अगर आप इस वाली मैगजीन को पढ़ते हो तो जनवरी की मैगजीन भी पढ़ना, ठीक है, उसमें आप कोरिलेट कर पाओगे। सारे एफ ए क्यूज हमने उसके अंदर दिए थे ई कॉमर्स ऑपरेटर के लिए। तो आप ये दोनों मैगजीन हमारी जरूर से जरूर सब्सक्राइब करा लीजिए। यहाँ पर देखो हमने सारी डिटेल आपको दी थी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.